साथ संगा जी प्यार से कहना धान्रमकार जी साथ संगा जी पिछले कुछ वर्षों से हम इन ग्राउंड्स का यह सुन्दर रूप देख रहे हैं जिसमें ना सिर्फ हिंदुस्तान से बलकि विश्व भर्ष के अनेकों स्थान से महापुर्ष पहले आके सेवा करते हैं और चंद हफ्तों में हमें ये सुन्दर रूप देखने को मिल जाता है साथ संगा जी ये एफर्ट्स इसलिए होते हैं कि जो समागम में महापुर्ष आते हैं वो आराम से समागम का आनन्द भी ले पाएं और इस मिशन की जिक्षाओं को इस मिशन के आदेशों को बाबजी के आदेशों को दुनिया के कोने कोने में फैला पाएं साथ संगा जी दुनिया में तो डाइवरस्टी के कारण इतनी नेगेटिविटी फैली हुई है चाहे वो वेश भूशा की negativity हो, जादपाद की हो, कास्ट कलर, करीड की हो पर यहां पे एक सुन्दर अनेकता में एकता वाला शहर बसा होता है A beautiful ocean of unity in diversity, full of bliss साथ संगत जी समागम dates भले ही August या October में आ जाती है पर जब एक समागम खतम होता है तो दूसरे समागम की इंतजार तभी से सब कुछ शुरू हो जाती है कि कब समागम की dates आएं और हम दुबारा सेवा के लिए इन grounds में पहुँचें और समागम पे हर महापुर्ष के दर्शन कर पाएं साथ संगत जी पिछले चंद वर्षों से तो ऐसे देखने को मिल रहा है कि अनेकों महापुर्ष समागम से पहले ही काफी दिन पहले ही सेवा पे आ जाते हैं हप्ता दस तिन पंदरा दिन सेवा में लगा के फिर अपने घरों को वापिस चले जाते हैं तांकि बाद में वो घर की जूटी दे पाएं और घर के बाकी के सदस उनके समागम पे पहुँच पाएं साथ संगा जी पिछले दिनों में आप सब जानते हैं डेली में पल्यूशन के कारण एजिंसिस की तरफ से भी काफी रूल्स रेगुलेशन उन्होंने फॉलो करने के लिए भी बुले सबने मास्क लगाना है और कम से कम घर से बाहर निकलना है तबी उन दिनों में जूनिय सकूल की डेली में छुटी भी हो गई उनी दिनों में एक अद बार चक्कर इन ग्राउंज में रदाने को मिला और देखा छोटे बच्चे स्कूल की छुटियां होने के कारण इन ग्राउंज में सेवा लगे हुए थे और एक बहन का वाटसेप आया माताई जी हमारे बच्चे इतने खुश हो रहे हैं कि दिली में पल्यूशन हो गई है हमारी स्कूल की छुटियां हो गई है वैसे तो आप सेवा के लिए छुटियां लेने नहीं देते पर अब ये पल्यूशन हॉलिडेज हमको मिल गए है साथ संगर जी आज के दिवस को प्रार्थना दिवस भी कहते हैं नंकार से यही प्रार्थना है कि जो भी इस समागम पे पहुँच गए हैं या रास्ते में हैं पहुँचने वाले हैं या जो इंटरनेट के जरिए इस समागम में अपना हिस्सा डालेंगे नंकार सबके जीवन में आनन्द आपाए और जो जो इस समागम में गीत कविताएं प्रवचन सुने उनको सिर्फ सुनने तक नहीं पर अपने जीवन में अपना के तमाम दुनिया तक फैला पाएं साथ संगर जी, each and every teaching of भाबजी was a blessing for us और अभी आपने हर्देव बानी का भी सुना हैं जैसी सिंपल लाइफ पावजी ने, he always lived a very simple life and his teachings were very simple हम उनको सिर्फ सुनने तक इस हर्देव बानी के एक एक शब्द को सिर्फ सुनने तक और बोलने तक ही न रखें पर उस पे अमल करके अपने जीवन को आगे बढ़ा पाएं प्यारी साथ संगर जी प्यार से कहना धन्माद हम उसका आएफाट vortex प्यारी से कहन मझा शीवन प्यारी साथ